आत्म नमस्ते, मैं हूँ Sangeeta Shah, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। दोस्तों, दिवाली का महापर्व आ रहा है। ऐसे तो पूजा पाठ हम सब करते हैं, लेकिन सही तरीके से हम पूजा पाठ नहीं करते हैं, इसीलिए उसका जो फल हमें जितना प्राप्त होना चाहिए वो हमें प्राप्त नहीं होता। इसीलिए बहुत लोगों को आपने कहते सुना होगा कि इतना पूजा पाठ करते हैं, इतना सब कुछ करते हैं, फिर भी जो है जीवन में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है। हम जैसे थे आज भी हम वैसे ही हैं। ये जो दिवाली का महापर्व होता है, इस वक्त हम देवीय शक्तियों के बहुत निकट होते हैं। ये शक्तियाँ हमारे आसपास बहुत ही निकट होती हैं। इनकी कृपा प्राप्त करना बहुत ही आसान होता है हम लोगों के लिए। बस इसका सही विधि विधान हमें पता होना चाहिए। तो आइए मैं आपको बताती हूँ जो Dhanteras आने वाला है, पहला जो दिन हम मनाते हैं दिवाली का, Dhanteras जो बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होता है। इस दिन अगर हम कुछ चीज़ें सही विधि विधान से कर ले तो आपके जीवन की बहुत सारी समस्याएं ऐसे ही समाप्त हो जाएंगी। तो आज मैं आपको Dhanteras पर कुछ तेरह अचूक उपाय बताने वाली हूँ जो आपको करने हैं, जिससे आपकी पूजा सफल होगी। तो सबसे पहला उपाय आपको जो करना है, देखिए Dhanteras के दिन हम माँ लक्ष्मी, भगवान Dhanteras और कुबेर जी और भगवान धन धन्वंतरी की हम आराधना करते हैं। एक्चुअली Dhanteras क्या है, ये कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष के तेरस के दिन पड़ती है, इसीलिए इसे Dhanteras कहा जाता है। इस दिन आ, कहा जाता है कि जब समुद्र मंथन हो रहा था वो Dhanteras का ही दिन था और उस दिन समुद्र में से माँ लक्ष्मी उत्पन्न हुई और उसके बाद भगवान धन्वंतरी अपने हाथों में अमृत का कलश लिए इसी दिन जो है समुद्र मंथन से बाहर निकले थे। इसीलिए आज के दिन का महत्व बहुत अधिक है हमारे सनातन धर्म में। तो इस दिन आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, ये तेरह उपाय मैं आपको बता रही हूँ। इसको करने से आपके जीवन में आप देखोगे कि कैसे ही सरलता से जो है आपके जीवन में बहुत परिवर्तन आते जाएंगे। तो पहला उपाय, Dhanteras के दिन अगर हो सके तो आप पीले वस्त्रों का ही धारण करें, क्योंकि माँ लक्ष्मी को पीला रंग बहुत ही प्रिय है। तो आप भी धारण करें, अपने घर वालों को, अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को भी पीला वस्त्र ही धारण करवाएं, ठीक है। दूसरा उपाय ये है कि जो भी आप माता का आसन बनाएंगे उस दिन, पूजा के लिए जो आसन बनाएंगे उसमें भी आपको पीले वस्त्र का ही जो है उपयोग करना है। तीसरा उपाय जो है आपको ये करना है कि फटे हुए अगर आपके मंदिर में जो आपने जो है हम कपड़ा बिछाते हैं, मंदिर में भी हम अधिक बार, बहुत बार जैसे हम भगवान को रखने के लिए कपड़ा बिछाते हैं तो बहुत बार क्या होता है उसके ऊपर अगरबत्ती की राख गिर जाती है, कभी-कभी दीपक लग जाता है तो वो जल जाता है, अगरबत्ती की राख से भी उसमें छेद हो जाते हैं। लेकिन बहुत लोग थोड़े से पैसे बचाने के लिए वही कपड़े को धो धो के फिर से रीयूज़ करते हैं। ऐसे कपड़े का आपको बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करना चाहिए, जले हुए कपड़े खास करके मंदिर में इसका प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। उस दिन आप नया कपड़ा ज़रूर बिछाएं, अगर वो पीले रंग का हो तो बहुत अच्छा है। जो चौथा उपाय मैं आपको बता रही हूँ वो ये है कि आप माँ लक्ष्मी के आगे गाय के घी का दीपक लगाएंगे। उस दीपक में आप क्या करोगे, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा केसर उस घी में, दीपक के घी में आप डालोगे। इससे क्या हो जाएगा, पूरा दीपक जो है वो पीला हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पीला रंग माँ को बहुत प्रसन्न करता है। और ये दीपक में से जो सकारात्मक ऊर्जा निकलेगी वो आपके घर में फैली हुई सारी नकारात्मकता को दूर कर देगी। जो भी दरिद्रता है आपके जीवन में, जो भी असफलताएं हैं, जो भी कठिनाइयां हैं, इसके प्रकाश से, इसमें से निकलने वाले उस पॉजिटिव वाइब्रेशन से आपके घर में ये दीपक जब जलेगा, आप देखोगे कि इसका जो पॉजिटिव वाइब्रेशंस है, ये दिया शांत होने के बाद भी चार से पाँच घंटे इसके पॉजिटिव वाइब्रेशंस आपके घर के वातावरण में आप महसूस करोगे। तो ज़रूर इस दीपक में, जैसे कि मैंने कहा, हल्दी और थोड़ा सा केसर अवश्य मिलाइएगा। उसके बाद मेरा पांचवा टिप आपको ये है कि आप घर के बाहर भी पीले हल्दी का स्वास्तिक ज़रूर बनाइए और घर के भीतर भी पीले रंग का स्वास्तिक इस दिन ज़रूर बनाइएगा, ठीक है। ये मेरा पांचवा उपाय है आपको। छठा उपाय आपको मैं ये बता रही हूँ कि आप लक्ष्मी पूजा के दिन, धनतेरस के दिन जब आप शॉपिंग करने जा रहे हैं तो आप क्या करेंगे, उस शॉपिंग में आप जो है तेरह गोमती चक्र और सॉरी ग्यारह गोमती चक्र और तेरह कौड़ी आप खरीदेंगे। कौड़ी कौन सी खरीदेंगे, पीला कौड़ी खरीदेंगे आप, पीला कौड़ी। तो ये आपको खरीद के लाना है और ये भी माँ लक्ष्मी के पूजा में धनतेरस के दिन आपको वहाँ पे उस पूजा में रखना है। पूजा समाप्त होने के बाद आप क्या करोगे, पीली कौड़ियों को पीले वस्त्र में बांधोगे और जो गोमती चक्र है उनको लाल वस्त्र में बांधोगे। और इसके बाद इन्हें आप बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान जहाँ है, जहाँ आप अपना धन रखते हैं या आपका दुकान है तो आपका गल्ला है, आप वहाँ पे जहाँ पे भी आपका पैसा आता है जहाँ पे आप रखते हैं। जैसे आजकल हम लोग कैश ज़्यादा प्रयोग नहीं करते हैं, जैसे हम कार्ड्स का प्रयोग करते हैं, चेकबुक्स का प्रयोग करते हैं, तो आप इनको क्या कर सकते हैं, उस जगह पे रख सकते हैं जहाँ पे आप अपने बैंक से संबंधित चीज़ें, जैसे आपका चेकबुक है, आपके कार्ड्स है, जहाँ आप रखते हैं वहाँ पे भी इस चीज़ को रख सकते हैं, ताकि इससे बहुत ज़्यादा वहाँ पे वेल्थ, अबंडेंस और प्रॉस्पेरिटी वाली एनर्जीज निर्माण होवे। उसके बाद में सातवां उपाय है, इस दिन आप नमक ज़रूर खरीदें और नमक दो पैकेट खरीदें, ठीक है। और आठवां उपाय ये है, धनतेरस के दिन जैसे हमारे पूर्वज भी कहते आए हैं कि हमें झाड़ू ज़रूर खरीदनी चाहिए, तो कभी भी एक झाड़ू ना खरीदें, उस दिन आप दो झाड़ू खरीद के अपने घर लाएं और इस झाड़ू को आप पूजा के स्थल में रख के इसको भी जो है हल्दी कुमकुम अक्षत डाल के दीपक लगा के इस झाड़ू को भी विधि विधान से आप पूजा करें, क्योंकि झाड़ू में माँ लक्ष्मी का वास होता है। आपको पता है आपके घर में आपको झाड़ू भी यहाँ वहाँ फेंक के रखना नहीं चाहिए। झाड़ू को भी आपको उसी तरह से छुपा के रखना है जिस तरह से आप अपने घर में धन छुपा के रखते हैं। किसी को भी आपके घर की झाड़ू दिखाई नहीं देनी चाहिए। तो झाड़ू का भी अपना बहुत महत्व है my dear friends. उसके बाद में धनतेरस के दिन नवा उपाय मैं आपको ये बता रही हूँ कि लोग कहते हैं कि आप सोना खरीदिए, चांदी खरीदिए, बर्तन खरीदिए, पता नहीं क्या क्या खरीदिए कहते हैं। लेकिन देखिए आज जो दिन चल रहे हैं, सोना इतना महंगा हो गया है कि हम नहीं खरीद सकते हैं और सब कोई अफोर्ड नहीं कर सकता इन चीज़ों को। तो मेरा एक बहुत ही सरल टिप है आप लोगों को जो धनतेरस के दिन आप कर सकते हैं। अगर आपने अपने घर का राशन नहीं भरा है तो इस दिन आप क्या कर सकते हैं, अपने घर का पूरा राशन भर लें धनतेरस के दिन। उसके बाद आपके किचन में जो आपकी फलों की टोकरी होती है जिसमें आपके घर में फल रखे रहते हैं, वो टोकरी भर के आप फल अवश्य लेकर आए और वो टोकरी भर के फल आपके किचन में होने चाहिए। देखिए जब हमारा किचन पूरा सामान से भरा हुआ होता है, हमारे फलों की टोकरी जब पूरी तरह से भरी हुई होती है किचन में, तो हमें वो अबंडेंस फील होता है, राइट। अगर मान लीजिए किचन में कुछ सामान कम है, ये ख़त्म हो गया, वो ख़त्म हो गया, तो एक मैं भी एक गृहिणी हूँ और इस चीज़ को समझती हूँ कि किस तरह से हमें फील होता है कि कब हम उसको पूरा लाके जो है भर देंगे। जब घर में सारा सामान भरा हुआ होता है, तब जो संतोष होता है, तब जो माहौल होता है वो अलग ही होता है। इसीलिए धनतेरस के दिन आप सोना चांदी खरीदे या नहीं खरीदे, लेकिन अपने घर का राशन पूरी तरह से भर ले, फलों की टोकरी को पूरी तरह से भर दे। देखिए आपको कितना पॉजिटिव लगेगा, आपके घर में अबंडेंस, प्रॉस्पेरिटी की एनर्जीज इस तरह से आपको वाइब्रेशंस फील होंगे और ये बहुत ही अच्छे संकेत है, ठीक है। तो इस तरह से आप करिएगा। उसके बाद मेरा दसवां उपाय आपको ये है कि धनतेरस की पूजा जब आप करते हैं तो भगवान धन्वंतरी की पूजा करना बहुत ही आवश्यक है। भगवान धन्वंतरी की पूजा इसीलिए आपको करनी चाहिए क्योंकि जैसे मैंने कहा कि इस दिन समुद्र मंथन हुआ था और भगवान धन्वंतरी जो है वो अमृत कलश के साथ बाहर पड़े थे। ये आरोग्य के देवता है, आयुर्वेद के देवता इनको माना जाता है। तो धनतेरस के दिन धन्वंतरी की पूजा करने से हमारी आयु वृद्धि होती है, हमारे रोग निवारण होता है। और इस दिन एक और काम आपको ये करना है कि जितनी भी आपके घर में दवाइयाँ हैं उसको एक बार चेक ज़रूर कर लें कि इसमें कहाँ कहीं पे एक्सपायर्ड दवाइयाँ तो आपके घर में अभी तक पड़ी नहीं है। बहुत बार ऐसे होता है कि हम दवाइयाँ जो है रेगुलरली चेक नहीं करते और बहुत बार जो दवाइयाँ एक्सपायर हो चुकी है वो भी हमारे घर में हमेशा पड़ी रहती है। तो धनतेरस के पहले जब आप साफ सफाई कर रहे हैं उसी वक्त आप ये दवाइयों की तारीखें देख के और जो एक्सपायर दवाइयाँ हैं उनको तुरंत अपने घर से बाहर फेंक दें। ये बहुत आवश्यक है आपके अच्छे स्वास्थ्य के लिए। और मैंने बहुत लोगों को देखा है कि दिवाली की साफ सफाई महीने भर पहले से शुरू कर देते हैं, विच इज़ वेरी गुड. लेकिन बहुत लोग धनतेरस के दिन ही घर की सफाई करते हैं। शाम को पूजा है, माँ लक्ष्मी का आगमन होने वाला है और वो लोग उस दिन सुबह से घर की सफाई करना शुरू करते हैं। ऐसे आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको ये धनतेरस के एक दिन पहले अपने घर की भी जो भी साफ सफाई आपको करनी है वो कर लेनी है। आपके मंदिर की साफ सफाई कर लेनी है वो भी आप एक दिन पहले ही करके रखें, क्योंकि जिस दिन माँ लक्ष्मी स्वयं आपके घर आने वाली है, अगर उस दिन आप झाड़ू झूड़ू और जाले हटाना और ये सारा काम करते हैं तो माँ लक्ष्मी कभी आपके घर नहीं आते, क्योंकि आपको नहीं पता कि कौन से घड़ी माँ अपने घर आ रही है। तो उस दिन सुबह से ही आपका घर का वातावरण इस तरह से होना चाहिए कि माँ कभी भी आपके घर में एंटर करना चाहे उनके लिए बहुत ही पॉजिटिव एनवायरनमेंट होना चाहिए। जैसे कि मैंने आ, मैंने आज दो वीडियोस रिलीज़ करने की कोशिश की है। आप मेरे पिछले वाले वीडियो में भी देख सकते हैं जहाँ पे मैंने धनतेरस के आ, में कैसे आप देवी देवताओं का आह्वान करें उसमें भी मैंने बताया। तो उसके टिप्स आप बिल्कुल यूज़ करके अपने घर का वातावरण उस तरह से आप बनाइए, ठीक है। तो धनतेरस के दिन कोई साफ सफाई आप नहीं करेंगे, एक दिन पहले ही आपको जो है करके रखना है।
उसके बाद धनतेरस की पूजा में आपके परिवार का हर एक व्यक्ति शामिल होगा। मतलब कोई फल ला रहा है, कोई कुछ कर रहा है, पूजा की तैयारी में भी सब लोग कुछ ना कुछ हाथ लगाएं और पूजा में भी पूरा का पूरा परिवार अगर इकट्ठा बैठे तो ये वाली जो पूजा है आपकी बहुत अच्छे से सफल होगी। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अभी मैं आपको एक मंत्र बता रही हूँ। मेरा बारहवां जो उपाय है, मैं एक लक्ष्मी मंत्र बताऊंगी आपको। ये मंत्र मैं डिस्क्रिप्शन में भी दूंगी, आप इसकी एक माला ज़रूर करिएगा। ये मंत्र का उच्चारण कुछ इस तरह से है: ओम श्रीम ह्रीम क्लीम महालक्ष्मी नमः। ठीक है, ये डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा ये मंत्र। आप इसकी एक माला ज़रूर करें। अगर आप धन प्राप्ति के लिए ये मंत्र करना चाहते हैं तो स्फटिक की माला या कमलघट्टी की माला से आप इस मंत्र को एक माला, दो माला, जितनी आपकी इच्छा हो आप कर सकते हैं, लेकिन कम से कम एक माला तो अवश्य करिए। ठीक है, और माँ लक्ष्मी को तेरहवा जो उपाय है मैं आपको बता रही हूँ। माँ लक्ष्मी को जो है आ, मोगरे का इत्र, गुलाब का इत्र ये बहुत प्रिय है। तो आप इनके पूजा में मोगरे का, गुलाब का इत्र का भरपूर प्रयोग करिए। मा, माता रानी को चढ़ाइए। उनका जो आपने अल्टर बनाया है, मतलब जो पूजा स्थल बनाया, वहाँ पे आसपास इसको छिड़क दीजिए। मतलब वहाँ पे ये सुगंध बहुत अच्छे से होनी चाहिए। माँ को ये सुगंध बहुत प्रिय है। जैसे कि मैंने आपको एक मंत्र बताया ओम लक्ष्मी जी का, जिसकी आपको एक माला करनी है। और एक और मंत्र मैं आपको यहाँ पे बता दे रही हूँ, ये भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। जिसको भी डेब्ट्स की प्रॉब्लम है, बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, ये धनतेरस के दिन ही ये प्रयोग होता है। बाकी दिन आपको इसका इतना फल नहीं मिलेगा जितना आप धनतेरस पे करेंगे तो मिलेगा। तो जिसका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, काम नहीं बन रहे हैं, घर में कैश फ्लो सही नहीं है, सेविंग्स नहीं हो रहे हैं, उन लोगों के लिए ये मंत्र है। आप एक पीले रंग का रेशम का डोरी ले लीजिए और उसके ऊपर आपको 29 गांठें बांधनी है। ये मंत्र को पढ़ते हुए, जो अभी मैं आपको बताऊंगी, ये मंत्र को पढ़ते हुए आपको इसमें 29 गांठें बांधनी है। रेशम का पीला धागा होना चाहिए वो। तो मंत्र इस तरह से है। ये भी मंत्र मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप चिंता बिल्कुल नहीं करिए। इसका उच्चारण कैसे होना चाहिए इसलिए मैं यहाँ पे बोल के आपको दिखा रही हूँ। तो आपका मंत्र का उच्चारण कुछ इस तरह से होना चाहिए: ओम ह्रीं श्री लक्ष्मी महालक्ष्मी सर्व काम प्रदे सर्व सौभाग्यदायिनी वांछिताम देहि देहि सर्वगते सुरूप सर्वसुख विमोचिनी ह्रीम सहा स्वाहा। इस तरह से आप 29 बार ये मंत्र का जाप आपको करने और उस धागे में आप 29 गांठें लगाएंगे और ये आप चाहे तो अपने गले में धारण कर सकते हैं या आप इसको जैसे आपकी अगर दुकान है तो वहाँ पे आपका गला है तो जहाँ आपका पैसा वैसा रखते हैं आप वहाँ पे आप रख सकते हैं, या आप अपने घर के तिजोरी में इस धागे को रख सकते हैं। इससे आपके घर में धन धान्य ऐश्वर्य में लाभ और वृद्धि होगी। अगर आपका व्यापार में दिक्कत है, अच्छे से नहीं चल रहा है, तो आप देखोगे कि ये इसके करने के तुरंत बाद ही आपको बहुत सारे गुड न्यूज़ेस मिलेंगे, आपके रुके हुए काम बनने लगेंगे। लेकिन ये चीज़ को आपको धनतेरस के दिन ही करना है। ये जो भी उपाय मैंने आपको बताए हैं ये धनतेरस के दिन करने से इसका बहुत अधिक लाभ जो है आपको मिलेगा। आशा करती हूँ कि ये जो मैंने टिप्स आपको दिए हैं ये आपको अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हैं तो इस वीडियो को अपने रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये मुझे प्रेरित करेगा कि मैं ऐसे ही बहुत सारे यूज़फुल वीडियोस आपके लिए बनाते रहूं और आपके लिए लाती रहूं। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ। आत्म नमस्ते।